नमस्कार साथियों, मैं वेद प्रकाश आपके अपने YouTube channel Prakash study में आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज हम सीटेट का 20 दिसंबर 2021 का प्रथम शिफ्ट का पेपर लेके आए हैं, जिसमें आज हम पढ़ेंगे मैथ। साथ ही मैथ के जितने भी क्वेश्चन इस पेपर में पूछे गए हैं सभी क्वेश्चनों को करेंगे। इससे पहले साथियों, हम बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र पर वीडियो बना चुके हैं, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। साथियों, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक तथा शेयर कर दें। आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस से। इकतीस में पूछा है, एक विभाजन के प्रश्न में भाजक भागफल का पाँच गुना है और शेषफल का चार गुना है, यदि शेषफल पाँच है तो भाज्य क्या होगा? साथियों, इस सवाल को सॉल्व करने पर इसका सही आंसर इकतीस का ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी पिचासी होगा। साथियों, अगर आपको सवाल नहीं सॉल्व होता है तो प्लीज़ हमें कमेंट में कमेंट कर सकते हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बत्तीस। बत्तीस में पूछा है, पांच क्रमागत संख्याओं में दूसरी संख्या उनचास है, यानी क्रमागत यानी लगातार क्रमागत संख्या देख लीजिए। जैसे दूसरी संख्या है, पहली संख्या होगी हमारी अड़तालीस, अड़तालीस, उनचास, पचास और ये इक्यावन और ये बावन। ये पांच क्रमांक संख्या पूछी हैं। इन संख्याओं में सम संख्याओं का गुणनफल क्या होगा, यानी सम संख्या, इन संख्याओं में सम संख्याओं का गुणनफल, सम संख्या यानी ये सम संख्या हो गई अड़तालीस हो गई, पचास हो गई और बावन हो गई। इन तीनों का गुणनखंड करेंगे तो क्या आएगा? ये नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। बत्तीस का सही आंसर क्या होगा। साथ ही सॉल्व करने पर बत्तीस का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी एक लाख चौबीस हजार आठ सौ आंसर आएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तैतीस। तैतीस में पूछा है, एक स्टील की तार एक वर्ग बनाती है जिसका क्षेत्रफल 121 सेंटीमीटर स्क्वायर है। यदि इसी तार को एक आयत के आकार में मोड़ा जाए जिसकी चौड़ाई आठ सेंटीमीटर है तो आयत की लंबाई क्या है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं। साथ ही इसे सॉल्व करने पर इसका सही आंसर क्या होगा? क्षेत्रफल पूछा है तो इसका सही आंसर क्या होना चाहिए? तैतीस का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी चौदह आंसर आएगा इसका। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चौंतीस चौंतीस में पूछा है निम्नलिखित भिन्नों में से सबसे बड़ी और सबसे छोटी भिन्न क्रमशः है। साथियों सबसे छोटी और सबसे बड़ी भिन्न ज्ञात करने के लिए हम ये सबसे बेहतरीन ट्रिक ले ट्रिक लेके आए हैं। जैसे एक बट्टे दो है तो हर और अंश का अंतर देखेंगे, इसमें कितने का अंतर होता है, यानी एक का अंतर। एक बट्टे तीन है, यानी समझने में आपको टाइम लगेगा, अगर एक बार आप समझ जाएंगे तो फिर आपको टाइम नहीं लगेगा। ये अंश और हर में कितने का अंतर है, इसमें दो का अंतर है। चार बट्टे पाँच है, चार बट्टे पाँच यानी ये है, इसमें कितने का अंतर है, इसमें एक का अंतर है। और चार बट्टे छः, इसमें कितने का अंतर है, इसमें दो का अंतर है। और तीन बट्टे चार, इसमें कितने का अंतर है, इसमें एक का अंतर है। जो हमारा ये अंतर है, ये अंतर को हम नीचे लिख लेंगे, यानी बट्टे में एक बट्टे एक, एक बट्टे दो और चार बट्टे एक और चार बट्टे दो, यानी जो हमारा अंतर है उसे नीचे बट्टे में लिख लेंगे और हर हर को हटा देंगे, तीन बट्टे एक। अब ये जो हमारा जो हर है इसका एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम कितना आएगा, यानी दो, यानी दो का इसमें इंटू कर देंगे, इंटू दो इंटू दो और इंटू दो इंटू दो और इंटू दो। अब इसमें ये देख लेंगे कौन सी संख्या बड़ी है, यानी इंटू दो यहाँ ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा दो दूना चार, ये दो हो जाएगा, और ये चार चौका सोलह, दो है ना, ये चार दूनी आठ होगा ये साथियों, आठ और दो से दो खत्म हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका चार और ये तीन दूना छः। यानी हमें पूछा गया है सबसे बड़ी और सबसे छोटी, सबसे बड़ी भिन्न कौन सी है हमारी, यानी आठ है सबसे बड़ी भिन्न, यानी चार बट्टे पाँच, यानी ये हो जाएगी चार बट्टे पाँच। चार बट्टे पाँच कौन से में आ रहा है हमारा, चार बट्टे पाँच इसमें आ रहा है एक, तो चार बट्टे पाँच। और सबसे छोटी, सबसे छोटी भिन्न कौन सी हो जाएगी हमारी, सबसे छोटी भिन्न यानी दो और दो, यानी एक बट्टे दो या एक बट्टे तीन, एक बट्टे दो इसमें आ रहा है, एक बट्टे तीन नहीं आ रहा है, तो एक बट्टे तो यानी चौथा आंसर सही हो जाएगा इसका। कौन सा सही हो जाएगा, चौंतीस का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर छत्तीस, क्वेश्चन नंबर पैंतीस। पैंतीस में पूछा है एक सेंटीमीटर इंटू एक सेंटीमीटर वाले छत्तीस छोटे वर्गों को कुल कितने प्रकार से व्यवस्थित किया जा सकता है कि परिमाणिक क्षेत्रफल छत्तीस सेंटीमीटर हो। साथ ही नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। पैंतीस का सही आंसर क्या होगा।
साथ ही पैंतीस का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, इसका सही आंसर पाँच आएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर छत्तीस। छत्तीस में पूछा गया है, एक कक्षा में साठ विद्यार्थी इस प्रकार हैं कि लड़कियों की संख्या लड़कों से दोगुनी है। रोहित का ऊपर से क्रम सत्रहवां है, यदि रोहित से पहले नौ लड़कियां हैं तो उसके बाद कितने लड़के क्रम में हैं। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस का सही आंसर क्या होगा? साथ ही छत्तीस का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी बारह आंसर आएगा इसका सॉल्व करने पर। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतीस। सैंतीस में पूछा है, साइमा बस स्टैंड पर नौ बज के पैंतीस मिनट पर यानी सुबह पर पहुंची है और उसे जीनत से बताया कि उसकी घड़ी के हिसाब से पहली बस नौ बज के पच्चीस मिनट पर यानी ए एम पर गई है। यदि जीनत की घड़ी पाँच मिनट तेज चल रही है और बस की आवृत्ति प्रत्येक बीस मिनट की है तो आयमा को अगली बस पकड़ने के लिए कितनी मिनट प्रतीक्षा करनी होगी? साथ ही सवाल को सॉल्व करने पर इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी पाँच मिनट। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़तीस। अड़तीस में पूछा गया है, ये संख्या दे रखी है, ये तीनों संख्या दे रखी है कि योग में से क्या घटाया जाए जिससे सत्रह सौ इतना प्राप्त हो जाए। यानी इन तीनों को साथियों जोड़ने पर इन संख्या का जो योग आएगा उसमें से इसी संख्या को घटा देंगे तो हमारी योग संख्या निकल आएगी। उसका अड़तीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी तैतालीस हजार दो सौ सतासी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर उनतालीस। उनतालीस में पूछा है, विद्यालय की कैंटीन में विभिन्न खाद्य पदार्थों के मूल्य नीचे दिए गए हैं। समोसे का दे रखा है एक समोसा, मूंगफली का एक पैकेट दे रखा है, एक गुलाब जामुन का दे रखा है, एक ढोकला का, एक बोतल नींबू पानी का दे रखा है। सुनैना एक समोसा, मूंगफली के दो पैकेट, एक गुलाब जामुन और एक बोतल नींबू पानी खरीदती है। यदि उसने कैंटीन मालिक को सौ रुपये का नोट दिया तो उसे कितनी राशि वापस मिलेगी? साथियों इस सवाल को सॉल्व करेंगे आप तो सॉल्व करने पर उनतालीस का सही आंसर क्या होगा? साथियों उनतालीस का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी तिरसठ रुपये पचास पैसे वापस मिलेंगे। कितने मिलेंगे? यानी तिरसठ रुपये पचास पैसे वापस मिलेंगे। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चालीस।
चालीस में पूछा है, एक रेलगाड़ी बेंगलुरु से तेईस बज के पचपन मिनट यानी तेईस घंटे पचपन मिनट पर चलकर गुवाहाटी दो जुलाई 2020 को पाँच बज के बीस मिनट पर पहुंची है। बेंगलुरु से गुवाहाटी की यात्रा का कुल समय कितना है? साथ ही सवाल को सॉल्व करने पर इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी तिरपन घंटे पच्चीस मिनट। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर इकतालीस। इकतालीस में पूछा है, तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या को दो अंकों की सबसे दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या को तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या को दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या से गुणा किया जाता है। इस गुणनफल को दो अंकों की सबसे छोटी विषम संख्या से विभाजित किया जाता है तो भागफल क्या है? साथियों, इस सवाल को सॉल्व करने पर इकतालीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी आठ हजार नौ सौ इक्यानवे सही आंसर आएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बयालीस। बयालीस में पूछा है, एक संख्या पचास के आधे से अधिक है, यह तीन दहाई से अधिक पर चार दहाई से कम है, इस संख्या का इकाई का अंक दहाई के अंक का दो गुना है, संख्या क्या है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। फोर्टी टू का सही आंसर क्या होगा? साथ ही फोर्टी टू का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, इसका सही आंसर छत्तीस आएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तैतालीस। तैतालीस में पूछा है, एक गोदाम की विमाएं पाँच मीटर इंटू सात मीटर इंटू चार मीटर हैं, इस गोदाम में पच्चीस सेंटीमीटर इंटू पचास सेंटीमीटर इंटू पच्चीस सेंटीमीटर बिंबाओं वाले अधिकतम कितने पार्सलों को रखा जा सकता है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, तैतालीस का सही आंसर आपको बताना है। साथ ही तैतालीस का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी चौवालीस सौ अस्सी। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, चौवालीस में पूछा है, एक ऑटो रिक्शा का मीटर पहले दो किलोमीटर की यात्रा के लिए पच्चीस रुपये का और उसके बाद प्रति किलोमीटर की यात्रा के लिए आठ रुपये का भाड़ा दिखाता है। मानस ने अपने घर से अपने कार्यालय का दो सौ उनचास रुपये भाड़ा दिया, उसके घर से कार्यालय की दूरी कितनी है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस का सही आंसर क्या होगा? साथियों चौवालीस का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी तीस किलोमीटर। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस।
पैंतालीस में पूछा है, निम्नलिखित तालिका सुनीता और जसिका द्वारा सौ में से प्राप्त पांच विषयों के अंक दर्शाती है। अंग्रेजी के जो विषय ये दे रखे हैं, गणित के, अंग्रेजी के, सामाजिक विज्ञान, विज्ञान और हिंदी के। ऊपर दी गई तालिका के आधार पर निम्नलिखित में से सही कथन को पहचानिए। साथ ही नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का सही आंसर क्या होगा? साथियों पैंतालीस का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा। यदि जसिका ने सत्रह और अंक प्राप्त किए होते तो सुनीता और जसिका के कुल प्राप्त अंक बराबर होते। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर छियालीस। छियालीस में पूछा है, गणित के शिक्षण अधिगम में निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण रचनात्मक प्रक्रिया का नहीं है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर छियालीस का सही आंसर क्या होगा? साथियों छियालीस का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी समस्या समाधान के लिए निर्धारित तरीका अपनाने को प्रोत्साहित देना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस। सैंतालीस में पूछा है, गणित की कक्षा में अध्यापक ने निम्नलिखित प्रश्न पूछे। कौन कौन से प्रश्न पूछे? ए कहता है दो संख्याएं ज्ञात कीजिए जिसका योग आठ है। बी कहता है जिस त्रिभुज को खींचिए उस त्रिभुज को खींचिए जिसका परिमाप पचास सेंटीमीटर है। सी पच्चीस के गुणनखंड क्या हैं। डी परिमाप की परिभाषा दीजिए। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन का सही आंसर क्या होगा? साथियों फोर्टी सेवन का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, जिसमें ए व बी मुक्त सिरे वाले प्रश्न हैं और सी व डी बंद सिरे वाले प्रश्न हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस। अड़तालीस में पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा गणित में सृजनात्मक चिंतन का एक मुख्य सूचक है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट का सही आंसर क्या होगा? साथ ही फोर्टी एट का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी प्रश्न को प्रस्तुत करना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, उनचासवां क्वेश्चन। क्वेश्चन उनचास में पूछा है, वैन हील की त्रिबिंब यानी दिक्स्थापन ज्यामिति समझने के अनुसार किस स्तर पर बच्चे की वह बच्चे की यह स्वीकार करने की संभावना अधिक है कि वर्ग एक आयत भी है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना। फोर्टी नाइन का सही आंसर क्या होगा?
साथ ही फोर्टी नाइन का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी स्तर यानी टू संबंध। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पचास। पचास में पूछा है निम्नलिखित में से किसको पूर्ण संख्याओं के योग तत्समक के रूप में उल्लेखित किया जाता है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पचास का सही आंसर क्या होगा? साथ ही पचास का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी शून्य। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्यावन। इक्यावन में पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन उचित है। ये कहता है अवलोकन और संबंधों को पहचानने से प्राथमिक कक्षा के विद्यार्थियों द्वारा गणितीय ज्ञान का सृजन किया जा सकता है। बी, गणित का अधिगम एक सामाजिक प्रक्रिया है जिसमें संवाद और वार्ता यानी परिक्रमण सम्मिलित है। सी कहता है गणित के अधिगम में तर्क वितर्क की महत्वपूर्ण भूमिका है। डी कहता है कक्षा में गणितीय समझ के सृजन में सांस्कृतिक की कोई भूमिका नहीं है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन का सही आंसर क्या होगा? साथियों इक्यावन का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, जिसमें ए, बी और सी ऑप्शन सही होंगे। ए, बी और ऑप्शन नंबर सी सही होंगे। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बावन। बावन में पूछा है प्राथमिक स्तर पर ज्यामितीय पाठ्यक्रम के विषय में निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य हैं। ए कहता है ज्यामिति को दो आयाम आकृतियों जैसे कि वृत्त, वर्ग, त्रिभुज आदि की पहचान तक ही सीमित रखना चाहिए। बी कहता है उपयुक्त परिभाषाओं का परिचय देना चाहिए। सी कहता है दिक स्थान की अंतर्दर्शी समझ को विकसित किया जाना चाहिए। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर बावन का सही आंसर क्या होगा? साथ ही बावन का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, जिसमें केवल सी ऑप्शन सही है, यानी दिक स्थापन की अंतर्दर्शी समझ को विकसित किया जाना चाहिए। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरपन। तिरपन में पूछा है सड़क विक्रेता और दुकानदारों द्वारा प्रयोग में लाए जाने वाले गणितीय कौशल और सामर्थ्य के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ये कहता है कक्षा में गणितीय प्रश्नों को हल करने के लिए यह लाभदायक नहीं है। बी कहता है ये अस्पष्ट और असंगत हैं। सी ये गणित के प्रश्नों को हल करने के वैकल्पिक तरीकों को विकसित करने में सहायक होते हैं। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, तिरपन का सही आंसर आपको बताना है। तिरपन का सही आंसर क्या होगा?
साथियों क्वेश्चन नंबर तिरपन का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, जिसमें केवल सी ऑप्शन सही है, यानी वे गणित के प्रश्नों को हल करके करने के वैकल्पिक तरीकों को विकसित करने में सहायक होते हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चौवन। चौवन में पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सी क्रियाकलाप द्वारा विद्यार्थियों में त्रिविम विवेचन यानी दिक्स्थान संबंधी विवेचन विकसित होने की संभावना न्यूनतम है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर चौवन का सही आंसर क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर चौवन का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी आंकड़ों को निरूपित करने के लिए चित्रलेख सीखना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पचपन। पचपन में पूछा है थ्री इंटू फाइव के गुणन का परिचय देने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विधि अति उत्तम है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पचपन का सही आंसर क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर पचपन का ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी कुछ वस्तुओं से तीन इंटू फाइव के आयताकार व्यू की रचना का निर्माण करना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर छप्पन। छप्पन में पूछा है विद्यार्थियों को गणितीय संक्रियाओं पर आधारित समस्याओं को समाधान करना सीखने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन संयोग संतोषजनक नहीं है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर छप्पन का सही आंसर क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर छप्पन का सही आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी प्रश्नों को हल करने के लिए केवल एक विशेष प्रकार की प्रणाली पर महत्व दिया जाना चाहिए। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्तावन। सत्तावन में पूछा है निम्नलिखित कथनों में से किसमें संख्या चार का प्रयोग गणन संख्या भाव में हुआ है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सत्तावन का सही आंसर क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर सत्तावन का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी इस समारोह में चार टीमों ने भाग लिया। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठावन। अट्ठावन में पूछा है कुछ सॉरी शुद्ध कथन को पहचानिए। ए कहता है एक संख्या के दूसरी से गुणा करने पर उसका मान सदैव बढ़ जाता है। बी कहता है एक संख्या को दूसरे से विभाजित करने पर उसका मान सदैव कम हो जाता है। सी कहता है एक संख्या को दस से गुणा करने पर उसके इकाई के स्थान पर सदा शून्य होगा। और डी कहता है गुणनफल भागफल का प्रतिलोम है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन का सही आंसर क्या होगा? साथियों अट्ठावन का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, जिसमें केवल डी ऑप्शन सही है, यानी गुणनफल भागफल का प्रतिलोम होता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन।
इसमें पूछा है निम्नलिखित में से शुद्ध कथन को पहचानिए। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के शुद्ध कथन पहचानना है। साथियों 59 का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी गणित में नमूनों की पहचान शामिल है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर साठ। साठ में पूछा है सममिति की अवधारणा का परिचय देने के लिए निम्नलिखित में से सर्वाधिक उपयुक्त कार्यनीति कौन सी है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर साठ का सही आंसर क्या होगा। साथियों क्वेश्चन नंबर साठ का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी बच्चों को पेपर मोड़ने वाले क्रियाकलाप कराए जाएं। साथियों इस पेपर में जितने भी मैथ के क्वेश्चन पूछे गए थे सभी हमने कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।